हमारे किसान साथियों को नमस्कार आज हम बात करेंगे बारा जाइट कॉंटेक्ट एंड सिस्टेमिक इंसेक्टिसाइट के बारे में जी हैं दोस्तों पहले हम ये बताएंगे कि यह दवाई कौन कौन से कीटो पर असरदार है यह जो है गर्डल बिटल, सफेद मक्खी, माहू, थ्रेप्स, लीप माइनार, फली छेदक, फल छेदक, दीमाक, अगेती तना छेदक, जड़ विकास और रेड लाल मक्खी, गर्डल बिटल और लीप हापर पर कंट्रोल करती है इसकी जो है पेकेजिंग आपको सभी प्रकार की एमिल में मिल जाएगा इसका जो टेकनिकल नाम है वो है नोलुरॉन 5.25 प्लस इमामेक्टिन बेंजोएट सुन्ने पॉइंट 9 परतिसत की फार्मूलिसन में आपको देखने को मिलता है इसका जो वैपारिक नाम है वो है बाराजाइट इंसेक्टिसाइड किसान भाईयों यह टेकनिकल बहुत ही जचसांदार है और बहुत ही असरदार है कीट ना सक दवाई का रिजल्ट लेने के लिए साम के समय पांच बजे के बाद इस्प्रे करना चाहिए उस टाइम पर आप लोगों को बहुत ही अच्छा परिणाम देखने को मिलता है इसका उप्योग आप सभी प्रकार के फलों सबजियों और बागवानी की फसल में कर सकते हैं इसक्रिन पर सो हो रहा है जैसे की केला पपिता आम अमरूत अनार सेब आधी प्रकार के फसलों में कर सकते हैं इसका फ़लों तो हो गया आप कौन-कौन सी फ़सलों में कर सकते हैं ये बताते हैं इसका जो है सोया बिन, मू, मीर्च, गेहू, राहर, गन्ना, कपास, भाटा, चना लगभग लगभग सभी प्रकार के बागवानी से लेकर फ़सलों और सबजी वरगी फ़सलों में इसका उप्योगा कर सकते हैं और आपको बहुत ही अच्छा परिणाम देखने को मिलता है बात करें अगर इसकी दोस की तो पंदरे लिटर पानी के साथ आपको 40 Emile छिरकाउ करना है एक इकर की अगर बात करें तो 380TA में से 400 Emile प्रकार करना है 500 से 200ल्लिटर पानी में और यह जो, इसकी कीमत जो है, वो है एक लीटर आपको अठारा सो रुपए के करीब में मार्केट में मिल जाएगा वो लगभग लगभग हर इस्टेट में अलग अलग रहता है और इसकी साधानिया आपको बच्चों पसुओं से दूर रखें और इस्प्रे करते समय मुह पर मास्क जरूर लगाएं